Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे SSC GD नई भर्ती 2023-24 के बारे में, जिसकी एक नई नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए हम फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम SSC GD constable recruitment 2023 details check करेंगे। अगर हम जॉब टाइप की बात करें तो हमारा जॉब टाइप गवर्नमेंट जॉब होने वाली है। अगर हम जॉब कैटेगरी की बात करें तो हमारा job category police gate police category के लिए जॉब होने वाली है। अगर हम नेम ऑफ the recruitment की बात करें तो हमारा name of the recruitment SSC GD constable 2023 रखा गया है। अगर हम नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो हमारा name of organisation staff selection commission यानी एसएससी की तरफ से Vacancy निकाली जाएगी। अगर हम नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो हमारा टोटल नंबर ऑफ Vacancy चौरासी हज़ार पदों के लिए भर्ती होने वाली है। अगर हम नोटिफिकेशन रिलीज डेट की बात करें तो हमारा notification release date coming soon पे रखा गया है, यानी बहुत ही जल्द रिलीज कर दिया जाएगा। अगर हम एप्लीकेशन मोड की बात करें तो हमारा एप्लीकेशन मोड ऑनलाइन मोड रखा जाएगा, यानी सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन ही आवेदन कर पाएंगे। अगर हम SSC GD नई भर्ती 2023-24 नेशनलिटी की अगर हम बात करें तो हमारा नेशनलिटी, अगर आप एक इंडियन सिटीजन है तो ही आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम एकेडमिक एलिजिबिलिटी की बात करें तो हमारा एकेडमिक एलिजिबिलिटी, अगर आपने इंडिया के किसी भी बोर्ड से 10वीं या 12वीं पास की है तो ही आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम एज लिमिट की बात करें हमारा यानी एज एलिजिबिलिटी की, अगर हम मिनिमम एज लिमिट की बात करें तो हमारा मिनिमम एज लिमिट 18 साल रखा गया है। अगर हम मैक्सिमम एज लिमिट की बात करें तो हमारा मैक्सिमम एज लिमिट 23 साल तक रखा गया है, यानी 18 साल से लेकर 23 साल तक के सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम एज रिलैक्सेशन की बात करें तो आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा गवर्नमेंट के रूल के अकॉर्डिंग। अगर हम एससी अगर हम ओबीसी कैंडिडेट की बात करें तो ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3 साल की छूट दी जा सकती है। अगर हम एससी एसटी कैंडिडेट की बात करें तो एससी एसटी कैंडिडेट के लिए 5 साल की छूट दी दी जा सकती है। अगर हम एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट की बात करें तो एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट के लिए 3 साल की छूट दी जा सकती है। अगर हम नॉर्थ ईस्ट कैंडिडेट की बात तो नॉर्थ ईस्ट कैंडिडेट के लिए भी 3 साल की छूट दी जा सकती है। अगर हम अगर हम SSC GD नई भर्ती 2023-24 फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट यानी पीईटी एलिजिबिलिटी डिटेल्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम जनरल ओबीसी कैंडिडेट की बात करेंगे तो जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए हाइट मेल कैंडिडेट के लिए 170 सेंटीमीटर और फीमेल कैंडिडेट के लिए वन सेवन 157 सेंटीमीटर रखा गया है। अगर हम एससी कैंडिडेट की बात करें तो एससी कैंडिडेट के लिए हाइट मेल कैंडिडेट के लिए 170 सेंटीमीटर और फीमेल कैंडिडेट के लिए 157 सेंटीमीटर रखा गया है। अगर हम एसटी कैंडिडेट की बात करें तो एसटी कैंडिडेट के लिए हाइट मेल कैंडिडेट के लिए 162.5 सेंटीमीटर और फीमेल कैंडिडेट के लिए 150 सेंटीमीटर रखा जाएगा। अगर हम चेस्ट की बात करें ओनली फॉर मेल कैंडिडेट के लिए तो हमारा चेस्ट अगर हम जनरल ओबीसी एससी कैंडिडेट की बात करें तो 80 नॉर्मल रखा गया है मेल कैंडिडेट के लिए। अगर हम एक्सपेंडेड की बात करें तो 85 सेंटीमीटर रखा गया है। अगर हम एसटी कैंडिडेट की बात करें तो एसटी कैंडिडेट के लिए नॉर्मल 76 सेंटीमीटर रखा गया है। एक्सपेंडेड की बात करें तो 81 सेंटीमीटर रखा गया है। अगर हम नॉर्थ ईस्ट कैंडिडेट की बात करें तो नॉर्थ ईस्ट कैंडिडेट के लिए नॉर्मल 78, अगर हम एक्सपेंडेड की बात करें तो 83 सेंटीमीटर रखा गया है। अगर हम SSC GD नई भर्ती 2023-24 फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट यानी पीईटी की अगर हम बात करें तो 5 किलोमीटर की दौड़ है, दौड़ रखी गई है मेल कैंडिडेट के लिए। अगर हम टाइम की बात करें तो 24 मिनट टाइम दिया जाएगा। अगर हम फीमेल कैंडिडेट्स की बात करें तो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए 1.6 किलोमीटर की दौड़ रखी जाएगी। अगर हम टाइम की बात करें तो 8.30 मिनट्स यानी 8 मिनट 30 सेकंड टाइम दिया जाएगा। अगर हम SSC GD नई भर्ती 2023-24 एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात करें तो हमारा एप्लीकेशन फ़ीस अगर हम SC ST and ex serviceman candidate के लिए बात करें तो SC ST and ex serviceman candidate को नो फीस रखा गया है, यानी कोई भी फीस पे नहीं करना है। अगर हम ऑल अदर कैंडिडेट्स की बात करें तो ऑल अदर कैंडिडेट्स के लिए सौ रुपये की फ़ीस रखी गई है। अगर हम पेमेंट मोड की बात करें तो हमारा पेमेंट मोड ऑनलाइन मोड रखा जाएगा। आप debit card, credit card, net banking किसी भी माध्यम से आप अपना फीस पे कर पाएंगे। अगर हम SSC GD नई भर्ती 2023-24 इंपॉर्टेंट लिंक्स की अगर हम बात करें तो मैंने इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया है। आप इस वाले लिंक पर क्लिक करके आप नोटिफिकेशन चेक कर पाएंगे जब इसकी लिंक एक्टिव हो जाएगी। अगर आप अप्लाई डायरेक्ट अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इस वाले लिंक पर क्लिक करके आप यहां से डाउन अप्लाई कर पाएंगे। अगर आप भी इस फॉर्म के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो जैसे ही इसकी कोई और भी नई अपडेट आती है तो मैं इसकी जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।